ये है कतर और यहाँ खेला जा चुका है नवंबर 2022 का fifa world cup. अब आप सोच रहे होंगे इसमें क्या नई बात है, ये तो हर चार साल में एक बार खेला जाता है। तो अब कुछ नया सुनो। 2022 के fifa world cup का बजट उससे पहले हुए सारे fifa world cup के बजट को एक साथ मिला दो, उससे भी कहीं ज़्यादा था। जब दस साल पहले कतर को पता चला कि 2022 का fifa world cup कतर में होगा तो फिर क्या था, कतर लग गया जोरों शोरों की तैयारी करने और बना डाले सोलर एनर्जी से चलने वाले हाई क्लास दुनिया के सबसे बेहतरीन आठ STADIUM, जिन्हें अगर उल्टी गिनती पर गिने तो नंबर आठ पर आता है अलबैत STADIUM. तंबू जैसे दिखने वाले इस STADIUM में 69,000 लोग एक साथ आ जाएँगे। फिर आता है अल जनाब STADIUM. एक सिप की शक्ल में बना यह STADIUM चवालीस हज़ार से ज़्यादा लोगों की कैपेसिटी वाला है। नंबर छह पर है अहमद बिन अली STADIUM, जिसमें पैंतालीस हज़ार से ज़्यादा लोगों के बैठने की व्यवस्था की गई है। नंबर पांच पर है अल थुमामा STADIUM. चवालीस हज़ार से ज़्यादा लोगों के लिए बने इस STADIUM का डिज़ाइन एक कैप से लिया गया है। नंबर चार एजुकेशनल सिटी STADIUM. नंबर तीन खलीफा इंटरनेशनल STADIUM और नंबर दो पर है अट्ठासी हज़ार से ज़्यादा लोगों के लिए बना लुसैल आइकॉनिक STADIUM. फिर आता है नंबर एक STADIUM 974, सबसे अतरंगी और दुनिया का पहला ट्रांसपोर्टेबल STADIUM, जिसे fifa world cup खत्म होने के बाद डिसमेंटल कर दिया जाएगा।